भगवान भोले ना तुमा भवानी से कहते हैं भवानी इस कथा को बहुत सावधानी पुर्वक सुनिएगा क्योंकि भगवान की इसी कथा को सुन करके सतीमया को मोह हो गया था ब्रह्म हो गया था संसय हो गया था भगवान शंकर कहते हैं पार्वती भवानी भगवान की इसी वन लीला की कथा को अगर कोई ज्ञानी सुने तो उसे भैराग्य हो जाए लेकिन अगर कोई मूर्ख व्यक्ती सुन ले तो मोह में पड़ जाएगा इस संसार में फस जाएगा इसलिए कहता हूँ साव धानी से सुनिए एक बार की बात है क्या कि एक बार चुने कुसुम सुहाएगे निजिकर भूशन राम बनाएगे सीट ही पही राये मुसादर सीट ही पही राये प्रभु सादर बैठे भठी कसिला पर सुन्दर सीटा चरन चोंच हती भागा सीटा चरन चोंच हती भागा मूढ मंद मति कारन का गा मूढ मंद मति कारन का गा एक बार की बात है भगवान राम अपने आश्रम में श्री जानकी जी का श्रिंगार कर रहे थे पुष्प चुन करके लाए और पुष्पो का कुंडल बनाया पुष्पो का कंगन बनाया पुष्पो का ही बाजुबंद बनाया पुष्पो का गजरा बनाया और बना करके लगे जानकी जी का श्रिंगार करने सारे देवी देवता देख करके अत्यन्त प्रसन्न हैं सब खुश हैं भगवान की सलीला को देख रहे हैं